हेलो दोस्तों, sahara से बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। sahara portal के official वेबसाइट पर Resubmission का लिंक अपडेट हो गया है। जी हां दोस्तों, sahara official portal पर रिफंड का जो है सीआरसीएस की official वेबसाइट और portal पर Resubmission का लिंक अपडेट हो गया है। जैसे ही हम इस लिंक को क्लिक करेंगे, कुछ ऐसा इंटरफेस हमारे सामने खुल के आ जा रहा है दोस्तों। तो यहां पर हमको अपने Resubmission लॉगिन में जाना है और अपना सीआरएन नंबर डाल के सीधे लॉगिन कर लेना है। तो ये बहुत बड़ी जानकारी निकल के आई है दोस्तों। sahara के official वेबसाइट पर Resubmission का लिंक आ चुका है। अब इसको हमें कैसे भरना है और इसके जो हमारे तीन फेज में ये खोला गया है वो क्या है, आइए समझते हैं। इसके पहले फेज में जो जीरो से दस हजार रुपए तक है वो पंद्रह नवंबर 2023 तक के फॉर्म जिनके हैं वो भर सकेंगे। और इसके जो सेकेंड फेज में है वो जीरो से उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए तक के हैं, वो 25 नवंबर 2023 तक के लोग भर सकेंगे। इसका जो फेज थ्री है वो फेज थ्री सभी एलिजिबल डिपॉजिटर्स के लिए खुलेगा, जिसमें सभी लोग जिनके deficiency communicated के मैसेज आए हुए हैं, deficiencies के मैसेज आए हैं, वो भरेंगे। जिसको अभी खोला नहीं गया है वो खुलेगा। इस portal पर लॉगिन करने के लिए हमको दावा आवेदन संख्या लगेगा, जिसको हम सीआरएन नंबर बोलते हैं, जो कि हमने पुराना क्लेम जो किया था उसमें हमको एक दावा पत्र हमारा जनरेट हुआ था, वही दावा आवेदन संख्या हमको इसमें ओपन करने के लिए लगेगा। इसके बाद हमको कैप्चा दर्ज कर देना है और कैप्चा दर्ज करने के बाद हम लॉगिन कर लेंगे। तो ये देखिए, अभी जो सीआरसीएस की official वेबसाइट है उसका इंटरफेस ये है और इसमें जो है तीसरे नंबर पर पुनः सबमिशन लॉगिन, ये पुनः सबमिशन का ऑप्शन अभी तक नहीं आ रहा था, लेकिन अब इसको portal ने अपडेट कर दिया है और अब जो है ये पुनः सबमिशन portal का अपडेट आपको मिल रहा है यहाँ पर। तो आप सभी दोस्तों का जिनका deficiency communicated का मैसेज आया हुआ था, बड़े सावधानी से आप इस पुनः सबमिशन portal पर जाकर अपने deficiency communicated के कोडों को देख सकते हैं, कोडों को पढ़ सकते हैं। आप उसमें यह देख सकते हैं कि आपकी deficiency communicated का क्या कारण था और उसका क्या हल आपको करना है वहां पर। तो उसको आप आसानी से पहले समझ लीजिए और उसके बाद इस portal पर आप सबमिशन कर सकते हैं। फिलहाल ये portal अभी भी बहुत अच्छे से काम नहीं कर रहा है, क्योंकि इसमें कई बार आधार ओटीपी नहीं आ रही है डालने के बाद, कई बार कई लोगों का लॉगिन नहीं हो रहा है और ऐसी अभी बहुत सारी समस्या आ रही हैं। उम्मीद है जल्दी portal को पूरी तरह से सुधार लिया जाएगा और काम उस पर चालू हो जाएगा। लेकिन अभी ये जो official, अ, अपना सीआरसीएस की वेबसाइट अपना portal खुल रहा था उसमें हमको इसका लिंक मिल गया है, मतलब हम इसको आगे अब भर सकते हैं।
तो अब इसके बाद अगर हम इसमें कमी कोड के विवरण में अगर जाते हैं दोस्तों, तो जैसे इस पे आप तीसरे चौथे नंबर पे जाएंगे तो ये आपको कमी कोड के इसमें विवरण सारे खुल जाएंगे। जैसे विवरण में आप जाएंगे तो पहला त्रुटि कोड डी जीरो जीरो वन, जमाकर्ता को धनराशि पहले ही वापस कर दी गई है, त्रुटि का ये संदेश है। उसके आगे अपेक्षित कार्रवाई दी हुई है, सोसाइटी के रिकॉर्ड डेटाबेस के अनुसार आपकी धनराशि पहले ही वापस कर दी गई है, अतः दावा संसाधित नहीं किया जाएगा। अब इसका कहने का मतलब इसमें यह हो जाएगा कि भाई आपको पैसा पहले ही मिल चुका है, अब इसलिए आपका दावा संसाधित नहीं किया जा सकता। डिफिशियंसी नंबर टू है, एक ही मोबाइल नंबर के पांच से अधिक आवेदन जमा किए गए हैं, अतः कृपया रिफंड के लिए आधार से जुड़े मोबाइल नंबर का उपयोग करके पुनः आवेदन करें। तो इसका कार्रवाई क्या है, कृपया अपना आवेदन पुनः सबमिट करने के लिए अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को अपने आधार से जुड़े किसी अन्य मोबाइल नंबर पर अपडेट करें। तो इसमें हमको करना क्या है, अपने रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर है उसको अपने आधार से जुड़े किसी अन्य मोबाइल नंबर पर अपडेट कर देना है। तो इस तरह से आप जो भी अपना, जैसे डिफिशियंसी कोड में अगर तीन पढ़ूं, अधूरा दावा फॉर्म फोटो हस्ताक्षर अनुपलब्ध, तो इसमें हमको जो है अधूरा दावा फॉर्म मतलब हमारी कहीं फोटो छूट गई या हस्ताक्षर छूट गया, तो उसको हमको दोबारा जो है portal पर हस्ताक्षरित दावा फॉर्म और फोटो की स्पष्ट सुपाठ्य छवि अपलोड करनी है। कई लोगों ने जो फोटो कॉपी अपलोड की है उसको क्या है, कम स्ट्रेस कर करके किया था क्योंकि उसके केबी कम अपलोड करने थे, तो उस चक्कर में कई लोगों के जो फोटोकॉपी पेज थे वो ऐसा हो गया कि वो पढ़ने में ही नहीं आ रहा है। तो हमको उसको थोड़ा क्लियर दोबारा से फोटो लेके और अच्छे से एक पीडीएफ बना के अपलोड करनी होगी। अब डिफिशियंसी कोड अगर चार नंबर पे जाएं तो दावा फॉर्म पर किए गए हस्ताक्षर खाता खोलने के फॉर्म सदस्यता फॉर्म पर हस्ताक्षर से मेल नहीं खा रहे हैं। ऐसे में कृपया खाता खोलने के फॉर्म सदस्यता फॉर्म में मौजूद हस्ताक्षर से मेल खाते हुए वैध हस्ताक्षर वाला एक स्पष्ट सुपाठ आवेदन पत्र अपलोड करें। आपको एक दोबारा अपलोड करना होगा अपना आवेदन पत्र, जिसमें आप साफ सुथरा सिग्नेचर करके और अच्छे से उसकी स्कैन कॉपी बनाएं। अब कई चीजें ऐसी हैं जो कि हमारा ज्यादातर अंतर नहीं है, तो उसमें हमको बहुत ज्यादा डिस्टर्ब होने की जरूरत नहीं है। हमको जो हमारा पुराना क्लेम था हमको सेम उसी तरह से दोबारा इसको क्लेम कर देना है, जो कि sahara के कस्टमर केयर से मेरी बात हुई, उन्होंने भी सेम चीज को बोला। सिर्फ हमको एक चीज का ध्यान रखना, यदि हमने अपने हस्ताक्षर गलत कर दिए हैं, हमने आधार कार्ड नंबर गलत लिख दिया है या कोई गलती हमसे स्वयं हो गई है, तो उस गलती को हमें सुधार लेना है, पहली चीज। दूसरी चीज, स्कैन करके कॉपी को साफ-साफ उसमें लगाना है ताकि वो जो हम स्कैन कॉपी लगा रहे हैं वो पढ़ने में आए।
तीसरी चीज, एक ही सोसाइटी में कई लोगों के क्या उनने कई जो सदस्यता दावे संसाधित कर दिए तो एक ही सदस्यता संख्या से एक ही दावा लिया जाएगा, तो आप उस पर भी थोड़ा सा ध्यान दें। डिफिशियंसी नंबर एट जैसे है इसमें, एक ही सोसाइटी में जमा करता कि एक से अधिक सदस्यताएं मौजूद हैं, अतः दावा आवेदन में केवल प्रथम सदस्यता से संबंधित दावे ही सदस्यता संसाधित किए जाएंगे। तो एक व्यक्ति के पास एक सोसाइटी में केवल एक ही सदस्यता हो सकती है, तदनुसार एक सदस्यता सदस्यता संख्या से संसाधित दावे ही संसाधित किए जाएंगे, संबंधित दावे ही। तो इस तरह की चीजों का हम थोड़ा सा ध्यान रखें। बाकी अगर इसमें आपका सोसाइटी द्वारा खाता खोलने का फॉर्म अपलोड नहीं किया गया है तो इसके लिए सहारा सोसाइटी खाता खोलने के फॉर्म को स्कैन करके अपने रिकॉर्ड को डिजिटल कर रही है। इसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। सहारा सोसाइटी जो है उसमें कई सारे फॉर्म अभी तक डिजिटलाइजेशन और अपलोड रिकॉर्ड को नहीं किया गया था, वो अपनी सोसाइटी स्वयं ही अपलोड कर रही है। और अब आप जब दोबारा अपना फॉर्म अपलोड करेंगे तो आपके फॉर्म को अपडेट कर लिया जाएगा। इसमें जो हमको यदि जो दिया हुआ है वो यही लिखा हुआ है कि सहारा सोसाइटी खाता खोलने के फॉर्म को स्कैन करके अपने रिकॉर्ड को डिजिटल कर रही है। यदि संबंधित सोसाइटी ने खाता खोलने का फॉर्म और खाता खोलने के फॉर्म को स्कैन कर लिया है और सोसाइटी द्वारा portal पर उसकी स्थिति अपडेट कर दी गई है तो जमाकर्ताओं से अनुरोध है वे अपने आवेदन को संसाधित करने के लिए portal पर दावा पुनः प्रस्तुत करें। तो बस वही बात है, आपको वो दावा पुनः प्रस्तुत करना है क्योंकि वो पहले सोसाइटी ने अपलोड नहीं किया था, अभी सोसाइटी ने अपलोड कर लिया है। तो मैंने अभी पहले ही कहा कि हम सभी को जिनको कमियां कई तरह की आई, लेकिन अगर हमारी कोई गलती स्वयं से हमने की है जो हमको पता है, अपने फॉर्म को एक बार दोबारा मैच कर लीजिएगा। कोई गलती हमसे स्वयं से हो गई है तो उस गलती को हमें सुधार लेना है। कई लोगों ने साइन गलत कर दिए या फोटो गलत तरीके से अपलोड कर दी या फिर कोई नंबर गलत लिख दिया, तो अकाउंट नंबर की जगह उनने कुछ और नंबर लिख दिया, तो वो सारी चीजों को जो हमारी गलती स्वयं हमको पता है उसको हमें खुद से सुधार कर लेना है। और जो हमको लगता है कि सारी चीजें सही हैं, आप अपने डिफिशियंसी का कारण एक बार पढ़ के समझ भी लीजिए। कई लोगों का portal की तरफ से जो है उनके फॉर्म दस्तावेज अपलोड नहीं किए गए थे, जिस वजह से उनको deficiencies के मैसेज आ गए थे। तो वैसी स्थितियों में उन्हें कुछ नहीं करना है, उन्हें अपना पूरा जो उनने अपलोड किया था वैसा ही उनको और थोड़ा सा क्लियर देख लें, अगर कर पाए तो ठीक, नहीं तो वैसा ही सेम टू सेम दोबारा से अपलोड कर देना है। कई लोगों का ऐसा ही मैसेज आया था डिफिशियंसी का, जो डी कोड नंबर 12 है, दावेदार जमाकर्ता का विवरण सहारा सोसाइटी डेटाबेस में नहीं है या सदस्य दावेदार सोसाइटी का जमाकर्ता नहीं है।
इसमें भी वही चीज थी, इसमें जो दे रहा आपके दावे संसाधित नहीं किए जा सकते क्योंकि आपके दावे का विवरण सहारा सोसाइटी डेटाबेस में नहीं है। तो अब इसमें आपको कुछ नहीं करना, इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है, कृपया अपने संबंधित सोसाइटी से आप संपर्क करें या सही विवरण के साथ आवेदन पुनः सबमिट करें। इसमें आप अपने पूरे डाटा को सोसाइटी सहारा का जो है उसका एक ईमेल आईडी है, मैं वो ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और उस ईमेल आईडी पे आपको अपना मेल कर देना है। पहली चीज वो है, और दूसरी चीज जो है, ताकि सहारा की जो सोसाइटी है, वैसे तो सबका उनने अपलोड कर दिया है डिजिटल, अब वो कर रहे हैं, तो हो सकता है आपका भी उनने अपलोड अभी तक कर दिया हो, अगर नहीं भी किया होगा तो आपका मेल जाने के बाद वो अपलोड कर देंगे। तो आपको करना क्या है, आवेदन आपका पुनः सबमिट कर देना है, आपको भी पुनः अपना आवेदन सबमिट कर देना है। अब जैसे डिफिशियंसी कोड 14, तो इसमें जो है कई लोगों के ऐसे भी मामले हैं जिनका अभी पूरा नहीं हुआ है तो उन्होंने भी भर दिया है, तो ऐसे लोगों के भी डिफिशियंसीज के मैसेज आ गए हैं। तो क्योंकि क्लेम की डेट जब तक पूरी नहीं हुई है उसको आप भरेंगे तो आपका वो डिफिशियंसी शो करेगा। तो दोस्तों इस इंफॉर्मेशन में आप अपना सारा जो डिफिशियंसी कोड है वो पढ़ के, और इसको मैं की, की पढ़ूंगा तो आप खुद भी पढ़ सकते हैं और बहुत ज़्यादा समय लगेगा। अगर आपको इसमें कोई डाउट हो तो वो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट के जो हैं रिप्लाई दे सकूं। टोटल 21 कोड जो हैं इसमें अभी जो अपडेट किया गया है उसमें दिखा रहे हैं, 25 इसमें दिखा रहे हैं। और इसके बाद आपके सामान्य प्रश्न भी हैं यहाँ पर, तो आप चाहें तो उस सामान्य प्रश्नों को भी खोलकर कई लोगों के जो प्रश्न हैं उनके उत्तर भी हैं। तो सहारा Resubmission portal क्या है, sahara CRCS resubmission portal सुरक्षित है, ये सारी चीजें जो हैं इसमें पूछा गया और उसका एक जवाब भी यहाँ पर साथ में लगा दिया गया है। आधार सीडिंग प्रक्रिया का भी ऑप्शन इसमें अवेलेबल है, तो आप अगर कई साथी जो आधार सीडिंग जिनको करना था अपने बैंक से, अगर उनको करना हो तो वो भी इसको देख सकते हैं, कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों, आज के वीडियो के लिए इतना ही। आप अपना फॉर्म को जो है अच्छे से पढ़ के समझकर और Resubmission अब कर सकते हैं। अभी तक मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको मना किया था क्योंकि इसको official वेबसाइट पर, सीआरसीएस की official वेबसाइट पर इस सबमिशन का जो है लिंक नहीं अपडेट हुआ था, लेकिन अभी की वीडियो में जो है आप देख पा रहे हैं, आप भी खोलेंगे सीआरसीएस की official वेबसाइट से ही आप जाइएगा, Resubmission रीसबमिट का official वेबसाइट पर लिंक आ चुका है। Thank you दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं, लाइक करें ताकि सभी को जानकारी मिल सके। सहारा सीआरसीएस की वेबसाइट ने deficiencies communicated और deficiencies के मैसेज कमियों वाले लोगों को जो मैसेज किए थे उनके लिए अपनी साइट पर पुनः सबमिशन लॉगिन करने का ऑप्शन खोल दिया है। Thank you दोस्तों।